वैलकम बाक इवरीवन एस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं केफ इंटेकनलोजी स्लिमि के कॉर्टर 1 रेजल्ट के बारे में केफ इन टेक्नलोजी स्का सबसे पहले हम लोग यहां में बिजनिस करते हैं कंपनी जो है भर स्विश प्र वाइड करती है यहाँ पे foreign countries के लिए उनके अंदर ये लोग help करते हैं इसके लावा transaction origination and processing में मदद करते हैं देखो क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ कोई भार की company है और यहाँ पे इंडिया के अंदर invest करना चाहती है अब उन्हें एक certain route लेना पड़ेगा वो ऐसे ऐसा नहीं हो सकते कि वो directly markets में आके directly buy कर ले तो उनको यहाँ पे कोई ना कोई चाहिए जो उनके बीच में एक mediator हो और उनके stocks को assist कर सके तो उसका भी company जो है यहाँ पर business करती है जिसका एक अच्छा portion आज यह enjoy कर रहे है बिकॉस इंडिया जो है further भी अगर आप देखेंगे आने वाले कुछ सालों में भी देखेंगे तो foreign investments यहाँ पर काफी जादा attract हो रही है और काफी जादा attract होते होए भ book running के अंदर तो यह जो है कही ना कही book runners को help करते हैं इस process के दुरू जिससे चीजे जो है उनके लिए भी easy होती है because एक IPO एक company जब public जाती है तो काफी सारे components होते हैं यहाँ पर लगते हैं तो वो जो है important factor है है यहाँ पर देखिए अभी जो season है बहुत बढ़िया season है because markets काफी जादा ऊपर है समय पर यहाँ पर हम लोग काफी जादा IPOs को भी विटनेस करते हैं तो सेम चीज़ यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं जिसकी विज़ा से हमें sales पे एक अच्छा effect देखने को मिला 219 करोज के sales यहाँ पर हमें देखने को मिले December 2023 में या फर कॉर्टर 3 रिजल्स में operating profit margin हमें 45% तक नजर आए because यहाँ पर company जो है कहीं न कहीं asset light business पे ही है बहुत जादा capital required नहीं होता है business के अंदर human resource जो है वहाँ पर ज्यादा पैसा लगता और वह एक important factor है यहाँ पर आपको देखना है वही net profit की बात करें तो 67 करोज तक हमें देखने को मिला देखो तो ultimately तीनो ही चीजे जो है तीनो ही metrics जो है यहाँ पर ऊपर के end पर देखने को मिले जो कि एक बहुत अच्छा point है और साथ ही में हमने एक relative comparison के लिए यहाँ पर कॉलम को आड़के जहां पर percentage wise sales के अंदर और जो net profit के अंदर change हमें देखने को मिला वो देख सकते है आनो लेव companies ही बना पाती है generally यह जो बाकी companies होती है जिनके अंदर capital required होता हो इतने margins नहीं बना पाते हैं operating level पर net profit की भी बात करें तो उसमें हमें एक अच्छी growth देखने को मिली बट देखो आपको एक point पते क्या समझने कि अभी market के लिए बहुत अच्छा time है markets अपने all time high pay and in fact नए high break क काफी जारी companies जो है list कराना चाह रही है तो यह जो business है ना इसकी वेज़े से इनको अभी boost मिल रहा है तो यह आगे sustain होगा की नहीं वो देखना बहुत जादा important रहने वाला है numbers आगे sustain होंगे की नहीं देखो Q4 में हो जाएंगे Q1 में हो जाएंगे but what happens after next year Q2 वो देखना please like share subscribe जरूर करियेगा अगर आपको पसंद आये तो and I'll see you guys in the next one